अगर आप लोग उत्तर प्रदेश पुलिस की भर्ती का इंतज़ार कर रहे हो तो ये वीडियो आप लोग पूरा देखें और लास्ट तक देखें। आप लोगों की अगर एज निकली जा रही है तो ये वीडियो पूरा देखें, सारे डाउट आपको क्लियर करने वाले हैं कि भर्ती कब तक आएगी, तो वीडियो पूरा देखें। आप लोगों के कुछ डाउट हैं कि उम्र कितनी होनी चाहिए उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती के लिए, उम्र में छूट कितनी मिलती है, लंबाई कितनी होनी चाहिए, सीना कितना होना चाहिए, भर्ती कब आएगी, दौड़ कितनी होती, वजन कितना होता है, इसका पेपर कैसा आता है, सारे डाउट क्लियर करने वाले हैं, तो वीडियो पूरा देखिएगा आप लोग। क्या आप लोगों की भर्ती अगस्त में आएगी, ये भी आप लोगों का डाउट क्लियर करने वाले हैं, तो वीडियो पूरा देखें। अगर आप लोग उत्तर प्रदेश पुलिस की भर्ती का इंतजार कर रहे हैं बेसब्री से तो वीडियो पूरा देखें। यहाँ पर आप लोगों के एक एक डाउट क्लियर करने वाले, जो पहली बार भर्ती देख रहे हैं उनके भी डाउट क्लियर करने वाले, क्योंकि 2018 से कोई भर्ती नहीं आई, चार साल हो गए हैं। यहाँ पर एज काफ़ी बच्चों की निकल रही। तो सबसे पहले आप किसी भी सब्जेक्ट से बारहवीं पास हैं तो उत्तर प्रदेश पुलिस में आप फार्म डाल सकते हैं। किसी भी सब्जेक्ट से, मैथ से, साइंस से, आर्ट से, किसी से भी हैं तो आप इसमें फार्म डाल सकते हैं। सबसे पहली योग्यता बारहवीं पास। दूसरी आपकी योग्यता होनी चाहिए 18 साल से आपकी एज 22 साल से ऊपर नहीं होनी चाहिए। अगर आप जर्नल में आते हो तो आपकी 18 से 22 साल के से ऊपर एज नहीं होनी चाहिए, यानी कि कम से कम आपकी 18 साल और 22 से ऊपर नहीं होनी चाहिए। अगर आप जर्नल में आते हो तो आपकी ये भर्ती देखने की उम्र है। और अगर आप लोग ये जर्नल वालों की है और सभी में होती है, ओबीसी में क्या होता है, अगर आप ओबीसी में आते हो, अगर ओबीसी में आते हो ओबीसी में आते तो आपको छूट मिल जाएगी, एससी में आते हो तो आपको छूट मिल जाएगी, एसटी में आते हो तब आपको छूट मिलेगी। तब यहाँ पर आप लोगों को पाँच पाँच साल की छूट मिल जाएगी, यानी कि अगर ओबीसी में आते हो तो आप सत्ताईस साल तक फॉर्म भर सकते हो, एससी में आते हो तो आप सत्ताईस साल तक फॉर्म भर सकते हो, एसटी में आते हो तो सत्ताईस साल तक। ये एज का डाउट आप लोगों का क्लियर हुआ। तो आप लोग अगर स्पेशल सोच रहे हो कि आप लोगों को एज में जो है स्पेशल बीच में भर्ती नहीं आई, कोरोना लगा रहा है तो उसकी छूट मिलेगी, तो यहाँ पर आप लोगों का क्लियर डाउट कर दें। अगर कोई भी यूट्यूबर आपको कुछ बता रहा है तो वो गलत बता रहा है। आपको छूट यहाँ पर कोरोना काल वाली नहीं मिलेगी, जो एज में छूट मिलती आ रही है, जो आपको एस सी एस सी के हिसाब से जो छूट मिलती थी एस सी वालों को पाँच साल की वो छूट मिलेगी। एस टी में आते हो तब आपको पाँच साल की छूट मिलेगी। अगर ओ बी सी में आते हो तब आपको पाँच साल की छूट मिलेगी। यानी कि अगर आप लोग अगर बाईस साल से अगर आपकी एज हो गई तो आपको पाँच साल की छूट मिल जाएगी। अगर ओ बी सी में आते हो तो आप सत्ताईस साल तक फॉर्म भर सकते हो। एस सी एस टी में आते हो तब भी आपको छूट मिलेगी। जनरल वालों की एज रखी जाती है उत्तर प्रदेश पुलिस में अठारह से बाईस साल तक इसमें फॉर्म भर सकते हैं। नेक्स्ट आपकी यहाँ पर हाइट के बारे में बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आप लोगों की हाइट के बारे में बात कर लेते हैं। हाइट आपकी कितनी होनी चाहिए, सबसे पहले आपका डाउट है हाइट वाला। तो अगर आप जनरल से आते हो, you are से जनरल आते हो अनरिजर्व से, और उसके बाद ओबीसी से अगर आप आते हो ओबीसी, और अगर आप एससी से आते हो तो आपकी हाइट कितनी होनी चाहिए, एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर कम से कम आपकी हाइट होनी चाहिए, तब इसमें आप फार्म डाल सकते हो। एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर। ये हाइट जो पुरुषों के लिए रखी गई है, एससी और जनरल और ओबीसी वालों के लिए। यहाँ पर समान हाइट रखी गई ओबीसी, जनरल और एससी वालों के लिए है। अगर आप लोग एसटी से आते हो, यानी कि एसटी अनुसूचित जनजाति से आते हो, तब आपकी एक साठ अगर हाइट है और आप पुरुष हो तो अप्लाई कर सकते हो उसमें जो है फॉर्म। सीना कितना आपका होना चाहिए, ये नोटिफिकेशन आप देख सकते हो, ये पिछला वाला नोटिफिकेशन है। सीना आपका जो है, अगर ओबीसी में आप आते हो ओबीसी, और अगर आप एससी में आते हो और जनरल यूआर में आते हो तो आपका सीना जो है 79 से और 5 सेंटीमीटर आपका फूलना चाहिए, यानी कि 79 आपका मिनिमम होना चाहिए और जो है चौरासी सेंटीमीटर आपका फुला के होना चाहिए। यानी कि आपका जो चेस्ट जो तीनों कैटेगरी है एससी, एससी, ओबीसी और जनरल वालों के लिए, यहाँ पर 79 चेस्ट होना चाहिए। उसके बाद जब आप फुलाएंगे 5 सेंटीमीटर तो चौरासी आपका चेस्ट होना चाहिए 5 सेंटीमीटर फूलने के बाद। तो ये हुआ आपका जनरल ओबीसी एससी वालों के लिए यहाँ पर सीना। और अगर आप बिलोंग करते हो एसटी से, यानी कि अनुसूचित जनजाति से, तो आपका क्या होना चाहिए, 77 आपका जो है 77 मिनिमम आपका चेस्ट होना चाहिए। 5 सेंटीमीटर फूलने के बाद आपका कितना हो जाना चाहिए, कितना हो जाना चाहिए आपका चेस्ट, 5 सेंटीमीटर फुलाने के बाद जो है आपका चेस्ट बयासी सेंटीमीटर हो जाना चाहिए मिनिमम आपका 77 और 5 फुलाने के बाद जो है 82 आपका हो जाना चाहिए एसटी वालों के लिए। अब आप गाइस बात कर लेते हैं आपका जो है, देख सकते हो 5 सेंटीमीटर आपका चेस्ट फूलना चाहिए, नहीं फूला तो आपको निकाल दिया जाएगा वहाँ से। और महिलाओं के लिए जो महिलाएं हैं उनके लिए कितनी हाइट रखी गई है, पुरुषों के लिए था ओबीसी, यहाँ पर देख सकते हो जनरल और ओबीसी और एससी, यानी कि ओबीसी और यहाँ पर एससी और यहाँ पर जनरल, जो जनरल में आते हैं उनकी लड़कियों के लिए हाइट रखी गई एक सौ बावन सेंटीमीटर है। तो लड़कियां ध्यान से सुने ये अगर आप लोग देख रहे हो सिलेबस, मतलब सिलेबस और जो क्या-क्या योग्यता रखी जाती है तो वो पूरा आप लोग देखें इसका। तो यहाँ पर देख सकते हो। अब बात करते हैं जो एसटी से लड़कियाँ आती हैं, जनजाति से आती हैं, उनके लिए कितनी हाइट रखी गई है। तो यहाँ पर एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर हाइट रखी गई है अगर आप लोग जनजाति से बिलोंग करते हो एसटी से। और लड़कियों के लिए यहाँ पर जो है वजन रखा गया है, जो महिला अभ्यर्थी है उनके लिए 40 किलो कम से कम वजन होना चाहिए। और लड़कों का अगर वजन की बात की जाए लड़कों की, तो यहाँ पर उनका जो है वजन जो लड़कों की अगर वजन की बात की जाए तो लड़कों का वजन जो है 48 केजी से कम नहीं होना चाहिए, ये लड़कों का वेट है और हाइट के हिसाब से आपका वेट होना चाहिए। अब बा-, गाइस बात कर लेते हैं आपका फिजिकल यानी कि रनिंग, जो आपकी जो पीटी होती है वो कितनी होती है। तो यहाँ पर पीटी अगर बात की जाए यहाँ पर 4 पॉइंट, जो पिछली भर्ती थी जो 2018 वाली, तो 4.8 किलो यानी, यानी कि 4800 मीटर आपकी रेस कितने मिनट में दी दौड़ पूरी करनी थी आपको 25 मिनट में। तो टाइम आप लोग देख सकते हो उत्तर प्रदेश पुलिस में 25 मिनट का टाइम दिया गया था पिछली बार। ये यहाँ पर नोटिफिकेशन आप लोग देख सकते हो आपको कितना दौड़ना पड़ता है, 4 पॉइंट यानी कि लगभग समथिंग 5 किलोमीटर आपको दौड़ना पड़ेगा कितने 25 मिनट में। लड़कियों के लिए कितनी रेस रखी गई थी यहाँ पर दो पॉइंट चार की चार यानी 2400 मीटर रखी गई थी, समथिंग 2.5 किलोमीटर आपको दौड़ना था। लड़कियों को कितने टाइम दिया था यहाँ पर, टाइम कितना दिया गया था 14 मिनट में लड़कियों का यहाँ पर टाइम दिया गया था पिछली बार।
तो गाइज आप लोगों को बता दें आप लोगों को छूट कितनी मिलने वाली है। एससी वालों को छूट यहाँ पर पाँच साल की मिलती है, यानी कि मिनिमम जो एज रखी गई है, मैक्सिमम जो बाईस साल रखी गई, उसके बाद अगर आप एससी से आते हो तो पाँच साल की छूट मिल जाएगी, यानी कि आप सत्ताईस साल तक फॉर्म भर सकते हो। अगर आप एसटी से बिलोंग करते हो तब भी सत्ताईस साल तक भर सकते हो। अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हो तब भी सत्ताईस साल से। अगर आप जनरल से बिलोंग करते हो तो आप बाईस साल तक ही इसमें फॉर्म भर सकते हो। गाइस बात कर लेते हैं अब आप लोगों की भर्ती कब आएगी। आप लोगों को बता दें गाइस आपकी भर्ती कब आएगी, ये आपका डाउट है तो ये डाउट आप लोग क्लियर कर लें, आपकी भर्ती कब आएगी। आप किसी भी यूट्यूबर का वीडियो देख लें पूरे यूट्यूब चैनल पर, आप मैं कहता हूँ मेरा ही वीडियो मत देखें, आप किसी यूट्यूब चैनल पर बड़े से बड़ा जो यूट्यूबर हैं, जो बड़े बड़े हैं चैनल वाले, उनका आप वीडियो देख लो, वो भी आपको क्लियर डेट नहीं बता सकते। क्योंकि यहाँ पर अगर कोई भी आपको बता दें, अगर उत्तर प्रदेश पुलिस में आप अगर एसआई हो तो वो भी एसआई भी आपको क्लियर डेट इसकी नहीं बता सकता कि भर्ती कब आएगी और कब जो है भर्ती बोर्ड इसका नोटिस जारी कर देगा। तो आपका ये डाउट जो है क्लियर हो जाना चाहिए। तो आपको डेट बता दें इसकी भर्ती 2022 में ये फिक्स आना है, 2022 में जो है भर्ती आना फिक्स है। 2022 में आपकी जो भर्ती 100% आएगी, ये भी आप लोगों को बता दें कि 100% आएगी। कब आएगी ये डेट आपको एग्जैक्ट नहीं बता बता सकते, मगर जो है आपको ये बता देंगे कि ये भर्ती इन महीनों से इन महीनों के बीच आ सकती है गाइज। और आप लोगों को बता दें एज रिलैक्सेशन यहाँ पर आपको मुश्किल ही मिलने वाला, 99% जो है आपको यहाँ पर एज एक्स्ट्रा छूट नहीं मिलेगी, ये सरकार पहले से ही कह चुकी है। अगर वो भर्ती निकाले या ना निकाले, कितने साल से भर्ती नहीं आई तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। वो जब भर्ती निकालेंगे ये एज काउंट होगी, ये जुलाई से काउंट होती है, जो भर्ती आने वाली है 2022 में आ जाएगी और दिसंबर में 2022 के अंदर अंदर आ जाएगी, ये जनवरी से इसकी एज काउंटिंग की जाएगी। तो आप लोगों को बता दें कि आज तारीख हो गई है, आज 24 अगस्त हो गई है, ये भी महीना आपका ख़त्म होने वाला है। तो आपकी भर्ती जो है ये भर्ती आपकी तीन महीने के अंदर आ सकती है। यहाँ पर जो है अगस्त लास्ट फास्ट ये कुछ नहीं होता, ये बोलते रहते हैं। काफ़ी लोग अपने कोर्स बेच रहे हैं यूट्यूब पर, तो वो इसी के चक्कर में बताते रहे अगस्त में फलाना ढिमाका, ये ऐसा कुछ नहीं। तो आपकी ये भर्ती तीन महीने में लगभग आ जाएगी, ये सितंबर से सितंबर, अक्टूबर, नवंबर या दिसंबर के बीच इसी महीने में आ जाएगी। तो आप लोग अपनी तैयारी करते रहें, भर्ती सौ परसेंट आना फिक्स है दो हज़ार बाईस में भाई, ये आप लोग देख लेना। ये मत कमेंट करना कि भर्ती नहीं आएगी, नहीं आएगी। तो आप लोगों को इसका सिलेबस भी बता दें, कई लोगों ने सिलेबस भी पूछा था कि क्या रहने वाला 2022 में सिलेबस जो है इसका वही रहेगा। तो आपकी जो है जनरल नॉलेज आएगी जो कि 38 नंबर की आती है उत्तर प्रदेश पुलिस में। टोटल क्वेश्चन आते हैं उत्तर प्रदेश पुलिस में डेढ़ सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं, एक क्वेश्चन आपका दो नंबर का होता है, यानी कि आपका जो है पूर्णांक रहने वाला है तीन सौ नंबर का। तो आपके कितने क्वेश्चन किससे आते हैं ये बता दें, आपके अड़तीस क्वेश्चन आते हैं जनरल नॉलेज से। जनरल नॉलेज में कहाँ कहाँ से आते हैं वो आप लोग यहाँ पर दिया गया है, इन्होंने इसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले सकते हो।
और बात कर लेते हैं यहाँ पर आपकी सामान्य हिंदी। सामान्य हिंदी में जो आती है वो सैंतीस नंबर की सामान्य हिंदी आपकी आती है, जो कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आप लोग यहाँ पर इसको पढ़ सकते हो। सर्वनाम और उपसर्ग प्रत्यय अलंकार वगैरह से आते हैं, वो स्क्रीनशॉट यहाँ से इसका आप लोग ले सकते हो। उसके बाद बात करते हैं आपका तीसरा पार्ट आता है। तीसरे पार्ट में क्या आता है, संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता। तो न्यूमेरिकल मेंटल एबिलिटी से क्वेश्चन आते हैं, जो कि कितने क्वेश्चन आपके आते हैं यहाँ पर, यहाँ पर इसके क्वेश्चन आते हैं आप लोगों के अड़तीस क्वेश्चन आते हैं इसके, सॉरी गाइस इसके क्वेश्चन आते हैं जो कितने आते हैं, सैंतीस क्वेश्चन आते हैं। और उसके बाद अब बात कर लेते हैं आपके रीजनिंग से कितने क्वेश्चन आते हैं। तो आपके रीजनिंग से यहाँ पर क्वेश्चन कितने आते हैं, रीजनिंग से अड़तीस क्वेश्चन आते हैं। टोटल आपके क्वेश्चन कितने बनते हैं, तो डेढ़ सौ क्वेश्चन आपके बनते जाके हैं टोटल क्वेश्चन। ये आप लोगों का सिलेबस रहा। तो आप लोग यहाँ पर देखेंगे, अगर पिछली बार जिन लोगों ने पेपर दिया होगा तो वहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे कि रीजनिंग आपकी लगभग छप्पन नंबर की लग रही होगी और आपको अड़तीस जो अड़तीस नंबर की आपको जो मैथ बताई गई है उसमें वो कितने क्वेश्चन लग रहे हैं, अठारह ही क्वेश्चन मैथ के आए थे। तो इसमें क्या है, जो मेंटल एबिलिटी को अलग कर दिया जाता है और वो जो क्वेश्चन आपके रीजनिंग में लगते हैं कि ये तो रीजनिंग के क्वेश्चन है। तो आप लोगों को कंप्लीट जानकारी दे दी। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। तो आपकी भर्ती जो है सितंबर से सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, ये इन महीनों में कभी भी आ सकती है और आपको कोई भी डेट फिक्स नहीं बता सकता। ये मैं आप लोगों को क्लियर करना चाहता हूँ। तो वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों यहाँ शेयर करें। हमारे चैनल पर एजुकेशनल आपको वीडियो मिलते रहेंगे। जो भी भर्तियाँ आती सबसे पहले जानकारी दी जाती है और तैयारी करवा दी जाती है। तो थैंक यू गाइस.